बहुत बढ़े लोग भी पूरी दुनिया में पेट्रोल इजेल के बहुत बढ़े हैं उसके कारण इधर भी बहुत बढ़ चुके हैं लेकिन अगर भाव इसके कम करने तो राज्जों ने भी इसमें कोई नो कोई तो टैक्सिस आगम करने क्या हो चकता है तो पूरा केंद्र की पूरी थोल् pandemic दुनीर सब्सक्राइब कंसी जांते हैं और इसवında सब्सक्राइब में प्षक्राइब चाहिए ईजरूर वाहरी संवाथ मृत मौति शूर्फ्ट हैं नहीं मॉझातर फिर व्ली नमारेके संब्सक्राइब चाहएं किस्प्रोला रही है कि पूरे देज भर में जाती वावस्ता आज भी है कानून से जाती वावस्ता खत्म हो सुखी है लोगों के मन में आज भी जाती वावस्ता है वावस्त पूछछेट य मतलब यो आप हाथ स्पाए मिज़डुं की सिति इंपरुं करनी कोशिश हमारे सरकार की है ऊब मिजज़ुर आच पेले से कई सालों छेस भाइं कंवारे सक्ष्टर है लेकिन उनको मतलब नच देनी की उसिस हमारे की तरहो पर आज भी समाज में जाती वावस्ता है लेकिन समाज में काफी परियोरतनि हो रहा है जिससे पूरे देज भर में एक लाग से ज्यादा इंटरकास लेकिन बहुत सारे माबाब एसेड़ करते हैं तो पहले तो आपने एक दाद नहीं बढ़ सकते थे बाबा सब अंबेड़गर जी जब सातारा की स्वूल में पढ़ाई करने लिए जाते थे वो स्वूल के बाबार बैठते थे उनको अंदर आने का परमिशन नहीं था लेकिन आज आएंसादा नहीं है मतलब समाज में परिवर्टन गोरा है लेकिन उसके बावजूद भी कुछ लोगों के मन में आज भी कास्टिसम है दली दगर अच्छे कपड़े पेंता है तो उनको अच्छा लगता नहीं दली दगर गोड़े पर बैठकर बारात निकालना च जाता है जादी कि उनको अच्छा नहीं लगता है तो इसी तरह की बाते और प्रॉपर्टी खरीद करता है वह अच्छा नहीं लगता है लेकिन इसको सुझारने की कोशिज हमारे सरकार की है और जिम्मेदारी का लिए सरकार की नहीं है रमाज की अलग अलग संस्ताय है पत् करने कि हमारे पालिटी की भूमिका है और दलीट को नहीं मिलना चाहिए उसके लिए विशेश कोई आला ख़ड़ा तायर करना चाहिए इसके बारे में जरूर हम स्यंती जर्चा करेंगे जब वन टाइम 40,000 मिल रहे हैं उसमें जर्चा नरेदर मुदी जी बाबा साब अंबिडगर जी को बहुत तर अच्छी तर मांते हैं जब वो मुख्यमंत्री थे उन्होंने बाबा साब अंबिडगर जी पर एक किताब बिल गी है और मुदी जी जब अभी दुसरे बाल पजा करूंगा और मुदी जाने के बाद बाबा साब का जो इंटरनेशन सेंटर हो खड़ा हो गया है बाबा साब अंबिडगर जी का जो 26 अलीपू रोड का मेमोरेल हुआ है बाबा साब के बारे में वो बहुत अच्छी तरह भूमिका में जा रखते हैं तो आपने सवाल पूच प्रफिद्धान को बदल सकते हैं तो सविधान को बदलने के ताकत किसमें भी नहीं है और बाबा साब ने वार रख्षन दिया है और जनरल गैटेगरी के लोगों को भी दश प्रतिजित आरप्शन दे दिया है उसमें बब्रामीन भी है छत्री भी है और सभी चाती के लोग उसमें आते हैं मुस्लिम भी है हिंदु भी है जो आट लाग के अंदर जिनका उठपादन है और जो कास यह स्ट्यों भी शिमिन नहीं है हर कास को दस परसेंट आरक्षन देने का निरने हुआ है उसकी तरह मतलब और अभी हमने राज्यों वादिकार जाए तो इनका पहले अंदोरन विरूदी अंदोर में पहले पार हो था यहां के पठेल और पाठेदार प्यारेशन में हमांगते हैं तो हमारा कहना इक उनको भी आरक्षन ना दीजिए तो हर स्टेट को इसको बैकवर्ट पहना है आप मांचे पाठी ना दीजिए है आपकी क्या राय है कि भाई उनको भी सिमें कुल्ट नहीं किया जा सकता है लेकिन उनकी अले कैटेगरी बनाकर उनको रिजर्वेशन दिया जा सकता है अच्छा सुप्रीम पोट है अच्छा कहा कि आखेर का सवाल कि हमको आगे बीच जाना तो निसीन पटेल जी हमारे अच्छे मित्र भी है वो यहां के डेपूटी सीम लास्टाम भी रहे अभी वी डेपूटी सीम है उन्होंने मत्odka हिए देश में रिज्पर ओडाई को संक्या कर देए अच्छा होगे गजाएगी क där यहीए ना को इन्हें को ही मुछ लगता है कि कोई हिंदू कि संक्या कम होने का विष्त इक नहीं है कि ऐहन बहुत मुछल्मान ज्यक्त न कुई करता है ना हम फ istiyorumेड्य कजिस थुर्श थूहिसित वेकिन मेरा मानना है कि यो ना रिखेर सब्सक्राइब काना इसा कूट नहीं है साथ सब्सक्राइब में का थी किया जिक अगर पपुलेशन? कम करना है देश का विकास करना है तो पपुलेशन कम करनी क्या हो जाता है तो अपनी पपुलेशन हो सकती है यह तो हम तो हमारे तो है हैं यह उन्य आ हम कैन। क्टोपूलेशन कम करने के लिए हमने कले सरघ्जों कुंहदे सकति भी है भी मेरे पार्लिटी का मत मैंने ब कुछ सेसके अधी मिशेक्त रही लेकि》 करने के लिए होना चाहिए यह मत मैं प्रदार मंत्री जी के कान पर डालूंगा और हम कोशिश करेगे सरकार के बारे में हम यह मानते हैं यह सरकार कितने दिन चले कि मौलूम नहीं है जब तक हम चलाएगे तब तक इचे चलेगी और अभी तो मत्रबे उद्धो ठाकरीज के सरकार चल रही है और यह कॉंग्रेस पार्टी एंस्टी पिया और चूज करना एक साथ आए है जादा दिन ठिकने वाली दन नहीं है बहुत जल्दी सरकार जाएगी